ठेकरे रख रखे थे उन्हों पाणी भरके आते थे क्योंकि अंदर की एक इसको में आतम निष्ट धरम बोल ताँ वेको ताँ प्रम्प्रागत धरम दूसरा आतम निष्ट धरम प्रम्प्रागत धरम वो है जो मारे पूर्वज प्रम्प्रा से करते आरे आत्मनिष्ट धर्म वो है जो आत्मा की जरूरत के इसाब से आत्मा की भूख के इसाब से आत्मे पैर उठाए प्रंप्रागत धर्म वो है जो सास्त्रों में लिख्यूई बाते हैं उसको धर्मे सफीना बोलते हैं यानि कि जो सफय के उपर, पन्य के उपर, पेज के उपर, किताबों में या मंदिर मस्जीद में या मूर्तियों के उपर जो धरम लिख दिया गया, वो धरम में सफिना है, वो परंपरागत धरम है लेकिन अत्मनिष्ट धर्म वो है जो आपके अंदर एक creation एक उर्जा को जनम दे कुछ नया करने के लिए कुछ नया बनने के लिए जो चीज हो रही है उससे अग्य बढ़ने के लिए जो हमारे पूरुज ने करया है जो प्रंप्रा अगत धर्म से हमने मिली है शर्दा और विश्वास उसके बल पर आत्मनिष्ट यानि के आत्मा के अंदर जाना किस ने किया आत्मनिष्ट धर्म का कौलन अरजुन ने किया एक प्रंप्रा जो दुल्योदं था वो प्रंप्राओं के साथ बन जा हुआ था जो राजा करते आ रहे थे विश्विकारों का भोग करते आ रहे थे यह जो राजाओं के कांथ शिकार करना, भोग भोगना, वो सारे करते थे वो, लेकिन जो अर्जुन था, जो पंड़ों थे, वो नितिकत दर्म को मानते थे, तीन बात आगे हैं, इसमें तो परंपरागत एक नितिकत एक अत्म निष्ठु, परंपरा तो वो है, जो मारी पुराणी परंपरा, मारे पूरवज चलाते आ रहे हैं, जैसे किसी परिवार में, किसी इसलाम धर्म में लगालो, रोज़े खोलते हैं, या रोज़े रखते हैं, या आज की यत्रा करते हैं, यह कोई प्रिवार कोई व्यक्ति काड़ी देवी की भगती करता और बली चड़ाता है वो यह डापू में परत्था होती है राजाओं में भी परत्था थी आज भी कई जगा इस देश में यह परत्था है बली चड़ाने वाले पसू पसू नहीं बच्चों की बली चड़ाई जाती है यह है प्रंप्रवादी धर्म इस द्रम में हम कुछ नए एक अंदर में जागरती नहीं होती जो चीज पहले ही बना दी गई है उसी पैह उसी लाइन पर हमें चलते हैं अपना कुछ एक आत्मा का ध्रम नहीं मानता है आत्मा क्या कहते है अंदर से कोई पुकार उठती है, इन्दु धरम का हूँ, मुसल्मान धरम का हूँ, मेरे अंदर पुकार उठती है कि नहीं मैं दूसरे धरम का इसकी मदद करो, लेकिन मेरे धरम मारे कहते हैं कि दूसरे धरम में नहीं चला जाना, ये काफिर है, ये खुदा काद भी नहीं है ये परंपरागत धरम है गंगा का पाणी पीते हैं कुए का पाणी पीते हैं पूछता है ये कौन सी जात का है ये कौन सी धरम का है कुतरत के जितने भी शरोत है सूरज है पर कास देता है पूछता है ये हिंदू है मुसलमान है ये तो बहुत बाद की स्टिरी है ये जो सूरिज का जन्म है ये तो 13-14 अरब साल का है आदमी की इस्ट्री तो पचास जार साल की भी नहीं है आदमी तो अब आया है तो आदमी ने आकर के अपनी स्वार्थ की पूरती के लिए ये लाइन खीच दी हैं जिसके उपर हम चलते हैं इसको प्रमप्रागत धरम बोलता हूं मैं आतमनिष्ट धरन वो है जो अरजुन ने मान्या अरजुन ने फोलो किया वो एक अंकूरित बीज है एक ऐसा बीज है जो जमने के लिए तयार है दुर्योधन एक बंद बीज है पढ़ा है चल रहा है लेकिन अरजुन जमना चाहता है जमना चाहता है तो उसके सामने खत्रे है खत्रे क्या है पहले तो जमने के लिए उपर बड़ी मजबूत जमीन की तैय है उस जमीन को पढ़ना पड़ेगा उसको बीज को खत्रा है उसके बाद जमने के बाद भी किसी बच्चे का किसी पसू का पैर भी टेक जागा अन्वारे बीज को यह नहीं नहीं पता कि अगतर फर आओंगे भी नहीं आओंगे अन्दी तुफान, नहीं जाने कहां खतम हो जाए, लेकिन फिर भी वो नया बीज पैदा करने के लिए अपने आपको नश्ठ करना चाहता है, वो बादरों का काम है, कई लोग कहते हैं कि उसके अंदर चलांग को लगा देगा, उसके अंदर चलांग को बुद जैसा बुद्धु लगा देगा, जो दमाग से काम करता है, गलित, हर चीज को उंगली पे फड़ाता है, कि यह काम करें तो इतने पैसे का फाइदा, इस तरफ जाएका तो यह फाइदा, उनके बस का काम बादरों का काम है कायरों का खेली नहीं है ऐसी जगे छलांग लगानी है जहां पता है नहीं कहां जाएगा और क्या होगा तरे साथ उस बीज की तरह उस अर्जुन की तरह वो बीज अंकूर जो अर्जुन जब अंकूरित होने लगती है उसकी आत्मा तो परसन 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 प्यास उठती है उसके अंदर और वो परसन पूछता है कि ये बताए मेरे को, ये बताए मेरे को, ये बताए मेरे को एक अंकुरित बूज बीज है वो आत्मनिष्ट धरम है वो आत्मा की प्यास की हिसाव से आगे बढ़ता है तो मेरे सद्गरू इसी तरह उन्होंने आत्मनिष्ट धरम का पालन किया उसके बाद मात्माओं के पास बहुत गुम्मे पसू चराते थे पैरों में जूतिया नहीं होती थी जब पैर जड़ने लगते तो बाग करके गुबर में पैर दे देते हैं कुछ ठंड़क मिलते ऐसा जीवन था उन्हों का फिर गूमते गूमते एक बुजर्ग सद्द के पास पहुंचते हैं वो उनकी आलत को देखते हैं वो कहते हैं के बाई कोई देई गुरू की खोजकर जो स्रीर रूप में इस संसार में आया हुआ हो तेरी बातों का जबाब वो देगा जैसे स्री करसन ने अरजुन की बातों के जवाब दिये इसलिए गित्ता में स्री करसन महाराज कहते हैं कि जो साकार का मैतो है जो परमात्मा जो ताकत साकार रूप में आया हुई है जो काम वो कर देगी निराकार नहीं कर सकता उसके लिए सब कुछ बराबर है कैसे मदद करता है साकार रूप नारद का कोई गुरू नहीं था बरमा आगे पूत्तर हुए तो जब नारद सोरग में जाते उनको आशन दिया जाता लेकिन जब वो उठ करके जाते तो उस आशन की सफाई करे जाते थी उस जगे को खोद करके पुटर किया जाता था निगुरा कहते हैं के निगुरा है जहां भी जाते कोई अच्छी जगे जाते तो उनको इज़त नहीं मिलते तो बड़े दुखी हुई इस बात से के बड़ा हर जगे में जा सकता हूँ लेकिन फिर भी जो देवी देवता हैं जो सवरक के मालिक है विश्णू लोक में जाता हूँ तो वहां भी इसी तरह आश्ण को दोया जाता है तो बर्मा से अपने पिता से कहते हैं कि पिता जी मैं बड़ा दुखी हूँ इसका इलाज बता हूँ गया है